कि हम आपको ये बताएं कि जो तुम अचीव कर लोगे वह फाइनल नहीं है बहुत बढ़ी बाद बोल लाओ हुम जो तुम कर लोगे वो फाइनल नहीं है कि तोमारी जिन्दगी खराब हो जाएगी अगर हमें नीट नहीं मिलेगा तो हमारी जिन्दगी खराब हो जाएगी अरे तो आयाइटी बन के भी कौन सिद्थी रुखाड़ दोगे आइटी में पढ़ोगे वहां इतना आसान नहीं है जितना तुमको बेपकूप बनाया जाता है कोचिंग वाले जुनको बेपकूप बनाते हैं मैं तुम सही बता रहा हूं सच बोलना हो मैं आप से जो आयाइटी और नीट वाले समझते हैं ना एक्चली क्या है तुम लोग भारिमी क्लास के बच्चे और तो तुम लोग बहुत जुल्दी जो है खेल कर देतो जीवन पर बहुत अच्छी बात है कि आप किसी एम के लिए लड़ रहे हो मैं इसमें आपको बिल्कुल मना नहीं कर रहा है कि आप अपना एक एम सेलेक्ट करत किसी का एम होता है कि आज दोड़ेंगे तो उसको तुम कम जोर थोड़ी से मजलो कि किसी का एम होता है कि आज हमें आज ये करना है कम जोर थोड़ी हो आप लेकिन एक्चल में जो जिस चीज के लिए आप लड़ रहे हो वो सब कुछ नहीं है तो ही बात ही है लेकिन आपको तो मुझे इस नहीं बता होता, मैं आपसे एक्तम सहीजी सेयर कर रहा हूँ, मेरे घर में तीन-तीन IIT में हैं, एक IIT कानपुर, दो IIT खड़कपुर, मेरे घर में, मेरे भाई, तो मुझे पता है ना कि उनकी सोच क्या है, और वो क्या करते हैं, और क्या उनका मेरे लिए सोचन करना चाहरा हूँ, ऐसा नहीं है कि तुम्हारी अच्छी रेंग आजाएगी, और तुम पस्किर में जाके एकदम जयजयकार होने लगेगी, कोई नहीं पूचेगा वाई, कॉलेज में जाके तुम से, ध्यान दखना, तुम्हारी EIR 1 आजाए, EIR 10 आजाए, अच्ती बात है मैं इसको सबोर्ट करता हूँ कि आपका एम है, क्यों आप उस चीज को अचीव करना चाहते हो, तो करो, उसके लिए तुम एफ़र्ट लगाओ कि सीखो कि कुछ, लेकिन वो परमसत्य नहीं है, जो मेरी डिफरेंस समझना बात को, कई लोग इसका बहुत गलत मतलब भी निक हो, आपको कोई चीज, आप उसके लिए बहुत मेहनत कर रहे हो, और आपको वो चीज मिलनी चाहिए, लेकिन किसी कारणवस नहीं मिलेगी, तो इसका मतलब यह नहीं है, कि वो सब कुछ था, मैं आपको यह समझाना जा रहा हूँ, मिलेगी, बहुत बढ़िया, हम भी ताली बढ़िया जाना, अपने लिए कि भाई, चलो हमने कुछ किया जीवन में, अच्सी बात है, लेकिन वो परमसत्य नहीं है, जो सत्य कॉलेज के बाद होता है, वो एक्च्छल परमसत्य है, और उस लेवल पर अभी तुम लोग नहीं पहुचे हो, और तुम वहाँ नहीं कि आपका भाई, आपकी बहन किस कॉलेज में पढ़ रहे हैं, लेकिन उनसे पूझना, कि उस कॉलेज का जो टॉपर होता है, और उस कॉलेज में जो लास्ट रैंकर होता है, वो बरावर हो जाते हैं, मेरी ब्रांच में, 432 रैंक में, जिसने ओपन किया था, उसका लास्ट तक आते हैं प्लेस्मेंट ही नहीं हुआ भाई अब यह समझे लो इसका मतलब यह नहीं है कि तुम्हारी रैंक आजाएगी तो तुम बैस्ट हो गए आए अच्छी बात है हम भी अप्रिशेट करेंगे कि भाई यार हमारा पड़ागो बच्च निकला लेकिन कॉलेज में जिस दिन तुम कदम रख लेते हो कॉलेज के दरवाजे पर जिस दिन कदम रख के तुम रेजिस्ट्रेशन करवा लेते हो ना अपना उस दिन सब बराबर होते हैं यह तुम्हें कोई नहीं बताएगा तुमको बस जयजयकार करने की आदत है ना कि हमारा जो है रेंक आ गया अरे भाई बार्मी क्लास में हो तुम अभी बहुत बड़े नहीं हुए हो जीवन में बहुत बार गिरोगे और वहां से जो तुम उठोगे ना वह बहुत पर जाओगे फिर फिर तुम्हें कोई नहीं रोख पाएगा तुम सोचते ना दस्मी का प्यारा हमारा हमारा तो ब्रेक अप हो गया और यह हो गया वो हो गया हम तो दस्मी में हमारे 78 आ गए हमारे तो 90 परसेंट आ यह कुछ नहीं है भाई कॉलेज में जाने के बाद जब जो संगर्स होगा कॉलेज में जो चार साल तुमारे निकलेंगे नौकरी लगेगी नहीं लगेगी बहुत सारी चीज़ा होंगी क्या करोगे फिर बहुत बार कि रोगे लेकिन उसके बाद जो उठेगा ना वही जो इतिहास में लाइने लिखी जाती ना कोई लिखता है जो से बिखो एक होती ओपनिंग रहें जो भी एक्जाम ले रहा हूं मालो दस रेंग आगे चालिस रेंग आगे जो भी आगई तो जब तुम कॉलेज में कदम रखोगे ना तो चालिस रेंग और तुमारी 500 रेंग क्योंकि सेम ब्रांच मिलनी है तुम तो बराबर हो इसका जाता है तो यह एक स्पीड ब्रेकर है आपकी जिंदगी का बहुत बड़ी चीज नहीं है जितना तुम लोग समझते हो वह वह ना रखा ना एक्जाम का जे नीट यह एक्जाम वह एक्जाम कहां यार यह सब बहुत यह पता है जब तुम कॉलेज पास आउट कर चुके होगे तब तुम क्या तुछ एक्जाम के पीजाम पड़े थे यार असली जिंदगी की रेस तो यह है जो हम अभी जी रहें जब सर्वाइवल के लिए तुम्हें जीना होगा ना यह का दसमी मार्मी यह क्या है एक्जाम जेई नीट क्या है व कुछ नहीं है तुम सोच रहे हो कि नहीं हमारी रेंग आईगी सवर हम तो टॉपर है अपने बैच के अरे कोई कुछ नहीं हो तुम कॉलेज के अंदर गुसोगे ना तुमसे कम रेंग वाला भी तुमसे ज्यादा सीजी पीए से निकलेगा ठीक है तो इसलिए मैं बोलना थ जादा अपने आपको बहुत सुपीर नहीं समझना से हो ना जादा डाउन समझना से है कि नहीं हम ही बेस्ट हैं या हम एकदम बेकार हैं अरे यार सबके पास अपने अपनी क्वालिटी जै उसको निकालो बाहर ऐसे तीर निकलेंगे उसको चलाओ तब तुम जीवन जीपा करें कुछ नहीं कर पाओं के तुम करोड कमाने वाला सोची नहीं पाएगा कि इतना अपने अफ़ेश करता है एसा नहीं कि तो दो कंटे काम किया डीर गडू कोई यह तो तो मारे पास समय नहीं बचेगा पर उत्ता पैसा खर्च करने को कहां करोगे वाई संपत्ती लगा तो ऐसा नहीं है कि आपको आपकी रेंग आ जाए तो बहुत अच्छी बात है लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आप अपने ड्रीम के लिए काम ना करो दोनों चीज़ा है एक्छल मैं मैं जिस एंगल से तुम्हें देख रहा हूँ और आप जिस एंगल से मुझे देख रहे हो वो अलग है मैं उस एंगल से तुम्हें देख रहा हूँ जहां मैंने बहुत गिरते हुए लोगों को देखा है कि यार सिलेक्ट ही नहीं हुआ दस बारा साल के एक्सपिरेंस तो बहुत देखा लोगों को कि सर मेरा तो सेलेक्शन नहीं हुआ अब मैं क्या करूंगा और वो आज की डेट में गाना गा रहा है बहुत बढ़िया वो इनसान मैंने देखा है कि जिसका मन पढ़ाई में नहीं लगता था वो आज की डेट में अपनी कंपनी चला रहा है बात समझ लो तुम मतलब ऐसे लोग देखें और ऐसे भी देखें हैं भाईया कि जिनका बहुत बढ़िया रैंक था कॉलेज में अच्छा कर रहे हैं नोट आउट अच्छा कर रहे हैं लेकिन जिस लेवल का हम लो चीज है जो मैं आज बोल रहा हूं और जो आप भी समझो जेई और नीट में सेलेक्शन होने के पात असली संगर्थ तुम्हारा चालू होगा यह कोई नहीं बतायागा क्यों याद करो तुम्हारे घरवाले तुमसे क्या बोलते थे बस आठमी कर लो मजा ही मजा है बस दसम गल और यह करने के बाद मजा है अरे मजा कभी नहीं है जीवन जो है रण मुमी था है और रहेगा हमारा इंदुस्तान का इत्यात बोलता है यह आपको लड़ना पड़े गा चीजों के लिए ठीक है पागलपन जरूरी है समझे हो आपका ड्रीम है हम उसकी रेस्पेक्ट करते हैं आपका ड्रीम है हम उसकी रेस्पेक्ट करते हैं दो बार बोला मैंने न आप इस ड्रीम को सक्सेस्पुली अचीव इसलिए तो हम मैनत कर रहा है यार कि आपके ड्रीम को हमें फुल्फिल करान ल तो नहीं है हो कि तुमारी इयिट में सेलेक्शन हो गया तुम्हारा नीट में सेलेक्शन हो गया अच्छा इमज दिली में है आपका सफना है हम उसके लिए ही तो महनत कर रहे हैं कि आपका शपने को पूरा कर हैं लेकिन उसके लिए चिन्दे Firebase में जाने केया हम आपकी मदद नहीं कर पाएंगे, in the sense of content, बाकी दिल से जुड़े हो तो जुड़े रहेंगे, ऐसा क्या है? कई बच्चे मेरे से जुड़े हैं, 10-10 साल पुराने भी जुड़े हैं, किस रास तो मज आग, आस तो यहां है, ऐसा, तो वो तो जुड़े हैं, लेकिन हम उस सें और वही महनत हमें करनी है, मैं आपको पता है, आज मैं आपको ग्यान क्यों दे रहा हूं, मैं आपको ग्यान इसलिए दे रहा हूं कि, आप जो लोग सोचते हैं, बहुत बड़ी चीज है यही और बहुत बड़ी चीज है नीट है, कोई बड़ी नहीं है, बहुत बड़ी न तुम अभी यहां खड़े हो तुम यह सोच रहो कि यह है फाइनल तुम पता नहीं है क्यों कि तुम अभी यहां पहुंच जाओगे ना उसके बाद समझ में आए गाए जिन्दगी में बहुत बड़ी टेंसन है संगर्स करना होगा और जिन्दगी में हमें सब पॉजिटिविटी बनाए रखना होगा हर कदम पर आपको दस लोग मिलेंगे जो मना करेंगे कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता बस आप वहां पे जीच जाओ तो बस नाम हो जाएगा आपका है ना समझेरो टू स्टेप रियेक्शन क इस पहाड को चड़ रहे हो वो कुछ भी नहीं है वो आप कर सकते हो महनत करो बस कर लोगे असली पहाड पता क्या होता है जब किसी से आप अभी पता क्या हो रहा है आपके साथ जिन्दगी में आपस पढ़ रहे हो घरवाले आपसे एक काम नहीं कराते बात सही है घरवाले आपको बोलते हैं बिटा बेटो और पढ़ो और तुमको ये पाहाड लग रहा है बहुत उंचा है जब तुम दूसरे के यहाँ काम करोगे या अपनी कंपनी भी खोलोगे या कुछ अपने लिए बढ़ा करोगे तो वो पाहाड बहुत-बढ़ा होता है पर भाई ये ऐख़्िए तो ये बाएर निकलोगे और किसी दूसरे इनसान क्या वहां जाओगे कि सर हमें नवकरी चाहिए या आप अपनी फ्रक्राइव भी कोलोगे तो उसमें भी आपको बहुत महनत लगेगी ऐसे खड़ाकर नवी आसान कम नहीं होता है जो बता देते हैं कमपनी खोलो इतना इसा नहीं होता लगो लोग सब्सक्राइव बोल तो आपने यह कुछ करोगे ना अभी आप अपने लिए कुछ भी नहीं कर रहे हो अभी आप अपने लिए कुछ भी नहीं कर रहे हो तो आप गलत फैमी में हो बहुत चोटा पहाड़ है बहुत बड़ा पहाड़ा भी चड़ना बागी है जब खुद के लिए काम करोगे ठीक है कुछ भी बचीव कर लो बहुत बड़ी बात है सबने रवात को